हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मन्नु क्रियेशन्स आज की वीडियो में हम आपको ब्लाउज का बैक पार्ट में डिजैन करना सिखाएंगे ओके चलिए वीडियो स्टार्ट करता है देखिए बैक पार्ट का हम कटिंग करके रखे हैं और अस्तर और मैन फेब्रिक दोनों को जो इतना बचा हुआ इसमें हम गला कडिजैन निकालेंगे इसको इस तरह से रखेंगे डवल फोल्ड करके रखें हैं और यहां पर गला का चोड़ाई लेंगे दो इंच और डीप आप अपने पसंद के हिसाब से रख लीजिए यहां पर हम आठ इंच पर निसान लगा रहा है और यहां पर हम राउंड सेप देंगे और यहां पर दो इंच और एक्स्ट्रा लेंगे इसके बाहर साइड से दो दो इंच करके यहां पर निसान लगा लेंगे इस निसान को अभी नहीं काटेंगे इसको गला में लगा करके उसके बाद फिर बाद में कट करेंगे यहां पर नीचे साइड में पाइपिंग करेंगे और इसका कमर के पास में भी दो इंच चौड़ा हम सीधा यह पट्टी निकाल लेंगे देखिए इस तरह से लंबा दो इंच का पट्टी हम निकाल लिये हैं यह नीचे कमर के साइड में लगाएंगे और पाइपिंग के लिए यह अलग कपड़ा लिये हैं और इसको हम तीर्चा कट करेंगे उरे भी पट्टी कट कर लेंगे पट्टी कट कर लिये हैं अब इसको जोइंट करेंगे तो इस तरह से जोइंट करेंगे देखिए इस तरह से रखेंगे और इसको इधर पलट लेंगे पलटके और यहां पर सिलाई करेंगे इसी तरीके से सभी पट्टी को जोइंट कर लेंगे अब यह वाला पीस लेंगे और इसके बाहर वाला जो साइड है इसमें हम पाइपिंग लगाएंगे यह पूरे गोलाई में हम कट लगाएंगे कट यह सिलाई से कटना नहीं चाहिए सिलाई के अंदर ही कट रहेगा अब यहां पर पाइपिंग लगाएंगे तो देखें यह पाइपिंग लगा लिये हैं अब इसको इस तरह से मोड लेंगे और सेंटर में कट लगाएंगे और यह बैक पाइपिंग का भी सेंटर में कट लगाएंगे यहां पर अब इस तरह से इसको रखेंगे इस पाट को उल्टा करके ही रखेंगे और इसको सीधा वला अंदर रखेंगे और यह निसान यह देखिए इधर निसान लगा हुआ है तो इस निसान को हम इस सेट में यहां पर हम निसान लगा लेंगे निसान लगा लिए हैं अब ये कट को मिलाएंगे और मिला करके इसको यहाँ पर यह सीधा यहाँ पर रख लेंगे और रख कर और चार तरफ से हम पिन लगा लेंगे उसके बाद सिलाई करेंगे अब ये निसान वाला जो है लाइन इसको ही कट कर लेंगे ये गोलाई वाला जगा पर कट लगाएंगे कट लगाते समय ध्यान रखना है सिलाई कटना नहीं चाहिए इसको पलट लेंगे इसको सीधा साइड में पलट लेंगे और पलटने के बाद यहाँ पर किनारे पर एक सिलाई लगाएंगे अब देखिए दूसरा साइड में यहाँ पर भी सिलाई लगाना है अब दोनों तरफ टक्स लगाएंगे अब देखिए यह पट्टी लिये हैं नीचे में लगाएंगे तो नीचे में भी एक साइड हम पाइपिंग लगा लेंगे इसके बाद इसमें अटैच करेंगे देखिए इस तरह से पट्टी बना लिये हैं अब इसको पलट लेंगे और पलटके इसके उपर इस तरह से रखेंगे यह देखिए सीधा वाला है जो इस साइड अंदर के साइड रखेंगे और इसको सिधा सिलाई करेंगे अब इसको पलट लेंगे और यहां पर एक सिलाई लगाएंगे और इस साइड एक सिलाई लगाएंगे और यहां पर जो कपड़ा सिखड़ा हुआ लग रहा है ना तो यह एमबोर्डरी के वज़ा से ही सिखड़ा हुआ लग रहा है इस तरह से देखिए यह ब्लाउस का डिजाइन बन गया है यह बिल्कुल सिंपल में सिर्फ पाइपिंग दे करके यह डिजाइन बन गया है आपको एडिजाइन कैसा लगा लाइक करें कॉमेंट करें और वीडियो किसी के लिए हेलफुल है तो उसको सेयर करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकोन प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंद मिल सकें ओके मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू फ्रेंड्स